अब आ करके कह रहे हैं कि बताओ इसमें स्कैम क्या है, तो ठीक है मैं बताता हूँ स्कैम क्या है, आज अच्छे से बताता हूँ और पूरी दुनिया को समझाता हूँ कि स्कैम होता क्या है। तो एक काम करते हैं, एक वीडियो देखते हैं। उस वीडियो को देखने के बाद में आप लोग अपने व्यूज बताइएगा कि स्कैम है या नहीं है।
दोस्तों मेरा नाम नीरज है, मैं राजस्थान जोधपुर से हूँ। बड़ा बिजनेस है। अभी पाँच दिन पहले चार तारीख को, चार सितंबर को मुझसे एग्रीमेंट पे साइन करवाए और बोले कि आपका जो ये केस है हम सोल्व कर देंगे और जो आपका बाकी पेमेंट है वो हम आपको रिफ़ंड कर देंगे। चार तारीख के बाद हमारा एग्रीमेंट हुआ, मुझे सेटलमेंट एग्रीमेंट दिया कि आप एग्रीमेंट पे साइन करो, इसको अच्छे से रीड करो, पढ़ो इसको, फिर आप साइन करके हमें भेजो, तब हम आपका जो पैसा है वो हम आपको रिफ़ंड कर देंगे। के बाद तो मुझे दो तीन दिन बोलते रहे सर कल होगा, परसों होगा, चौबीस घंटे अड़तालीस घंटे ऐसे बोलते रहे बोलते रहे। लास्ट में आके बोला सर आपको रिफ़ंड नहीं होगा, आपको आप आप हमारे रिफंड कैटेगरी में नहीं आते। और उसके बाद मेरे को बोला सर हमारे एक सीनियर आपको कॉल करेंगे, लेकिन उनके कोई किसी भी सीनियर्स का मेरे पास कॉल नहीं आया, ना मुझे वेब व्हाट्सअप पे रिप्लाई दे रहे हैं।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है kalpesh garg और एक बार फिर से अपने इस वीडियो में आप सभी का मैं वेलकम करता हूं। दोस्तों, संदीप माहेश्वरी और विवेक बिंद्रा की जो कंट्रोवर्सी है वो नेक्स्ट लेवल पर जा चुकी है। कंट्रोवर्सी क्यों हुई, इसका ये वाला वीडियो मैंने बनाया हुआ है। आप अगर जानना चाहते हैं कि क्या मैटर चल रहा है तो इस वीडियो को देख सकते हैं। अभी जो अगला लेवल है, कहाँ तक बात पहुँची है, उसकी हम जानकारी लेने वाले हैं। और ये जो कंट्रोवर्सी चल रही है इस बारे में मेरे अपने क्या विचार है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। एक्चुअली दोस्तों, संदीप माहेश्वरी जो हैं उनका मेरी लाइफ पे काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट है, इसलिए मन करता है कि इस कंट्रोवर्सी के बारे में बात करूं। तो दोस्तों, ये जब कंट्रोवर्सी हुई, जब संदीप माहेश्वरी जी ने अपना पहला वीडियो अपलोड किया था, कम्युनिटी पोस्ट डाली थी, तो उसके बाद विवेक बिंद्रा जी अपना टेन डे का एमबीए प्रोग्राम लॉन्च करने आए, लाइव आए थे यूट्यूब पर, और वहाँ पर आकर उन्होंने संदीप माहेश्वरी जी का नाम लिया और बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर उन्होंने क्लियर करने का प्रयास किया। लेकिन वीडियो के अंत में एक चैलेंज भी किया कि आने वाले समय में सात दिनों में आप देख लीजिए कि मैं क्या-क्या करता हूँ। वो भी कह रहे थे कि भी आप भी तो फ़ोटो बेचते हैं, एक फ़ोटो का कितना रुपए आप चार्ज करते हैं, तो क्या फ़ोटो खींचने का इतना चार्ज लगता है? तो बहुत सारी बातें विवेक बिंद्रा ने संदीप माहेश्वरी के बारे में कही थी उस वीडियो में। कल संदीप माहेश्वरी का एक वीडियो आया, उस वीडियो में उन्होंने पहली बार सीधा अटैक किया। संदीप माहेश्वरी ने विवेक बिंद्रा के नाम के साथ टारगेट किया, हैशटैग लगाया एक StopVivekBindra. अब दोस्तों, एक्चुअली मैं इस टॉपिक पर बात क्यों कर रहा हूँ, ये ट्रेंडिंग है इसलिए नहीं, वजह कुछ और है।
क्योंकि जहाँ तक मेरा ऑब्जर्वेशन है, मैं चीज़ों को समझता हूँ, तो मैंने अपनी लाइफ में ये महसूस किया है और ये समझा है कि जो बड़े लोग होते हैं, जो काफ़ी ऊंचाइयों पर पहुँचे हैं, जिन्होंने अपने जीवन में सफलता प्राप्त की है, तो इनका एक सीक्रेट रहता है। और वो सीक्रेट ये होता है कि ये फालतू की बातों में उलझते नहीं हैं। जैसे कि इसको मैं क्लियर करूँ, हमारे रतन टाटा जी हैं, क्या आपने कभी देखा वो किसी से बहस कर रहे हैं, किसी को जवाब दे रहे हैं, या उनका किसी के साथ कोर्ट केस चल रहा है? धीरूभाई अंबानी, मुकेश अंबानी बड़े बिजनेसमैन हैं, अडानी देख लो, अपनी जितनी बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज़ हैं उनको देख लो, अमिताभ बच्चन देख लो। तो ये जो बड़े बड़े लोग होते हैं वो हमेशा इन चीज़ों से दूर रहते हैं। कहने का मतलब ये है कि अपना जो दिमाग है ना, यहाँ पर वो बर्फ़ की सिल्ली रखते हैं, बिल्कुल ठंडा रखते हैं इसको। वो इसलिए रखते हैं ताकि वो क्रिएटिव वर्क कर सके। अगर यहाँ पे ही शांति नहीं है तो उनके काम में शांति नहीं होगी, उनके जीवन में भी शांति नहीं होगी। तो कहने का मतलब ये है कि उनकी जो सफलता का राज है ना, वो यहीं छिपा होता है कि यहाँ पर उनके बहुत ही कूल होता है, बर्फ़ की सिल्ली होती है, समझ लीजिए। अब अभी जो संदीप माहेश्वरी और विवेक बिंद्रा के बीच में चल रहा है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कौन सही है या कौन गलत है, पर यहाँ पर मेरे लिए ये अनएक्सपेक्टेड है। ये कुछ ऐसा चल रहा है जैसा आपने यूट्यूब पर कुछ समय से आप देखते हैं कि छोटे-छोटे जो यूट्यूबर्स हैं उनके व्यूज़ नहीं आते हैं, फिर वो किसी बड़े यूट्यूबर को टारगेट करते हैं। उनका मकसद इतना सा होता है कि इसको मैं छेड़ूंगा, ये कुछ बोलेगा तो मेरे व्यूज़ आ जाएंगे, कंट्रोवर्सी पैदा हो जाएगी और मेरा भी चैनल ग्रो हो जाएगा। ये काफ़ी कुछ समय पहले चला था। तो वो लोग ऐसा करता है तो समझ में आता है, पर यहाँ पर संदीप माहेश्वरी और विवेक बिंद्रा, और ख़ासकर संदीप माहेश्वरी जी जो एक इतनी बड़ी हस्ती हैं कि जिनको मैं अपने शब्दों में बयान नहीं कर सकता, उन्होंने मेरे जैसे कई लोगों का जीवन बदला है। आज मैं आपके सामने खड़ा होकर बोल पा रहा हूँ, मैंने अपना यूट्यूब चैनल खड़ा कर लिया, सिर्फ उनकी बदौलत है, उनके मोटिवेशनल वीडियोस की बदौलत है, और सिर्फ मैं नहीं, मेरे से कई लोग। तो यहाँ पर जो उनके फ़ैन हैं, जो उनको बहुत कुछ मानते हैं, उनके लिए बिल्कुल शॉकिंग है, वो इस, इस तरह की चीज़ की ज़रा भी अपेक्षा नहीं करते हैं। अच्छा, अभी तीन वीक पहले संदीप माहेश्वरी जी की एक पोस्ट आई थी। वो पोस्ट क्या थी आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, इसको थोड़ा सा पढ़ लीजिए। मैं कुछ कहना नहीं चाह रहा हूँ, पर कहीं ना कहीं जो हो रहा है वो मुझे नॉर्मल नहीं लग रहा है। मेरे दिमाग में ये चीज़ें पच नहीं रही है, मैं कभी इस तरह की चीज़ें उनसे एक्सपेक्ट नहीं कर सकता। तो आप इसको पढ़िए। जिस संदीप माहेश्वरी को हम जानते थे वो बिल्कुल अलग थे, आज हमारे सामने जो है वो बिल्कुल अलग है। वो कहते हैं ना कि जब सूरज उगता है तो उगकर एक टॉप पर पहुंचता है, और टॉप पर पहुंचते ही उसके बाद वो ढलता भी है धीरे धीरे धीरे। इस तरह से कंट्रोवर्सी जो हुई है काफ़ी चिप लग रहा है। संदीप माहेश्वरी जैसे एक मोटिवेशनल स्पीकर जो शायद दुनिया में कहीं नहीं है, उनके जैसा दूसरा कोई नहीं।
अगर आप उनकी जवानी के वीडियोस देखेंगे जब उन्होंने the last life changing seminar किया था, अनस्टॉपेबल किया था, ये वीडियोस आप देखिए, आपको पता चलेगा कि वो क्या चीज़ है। पर आज जो हो रहा है जीवन में, अभी ऐसा उन्होंने कभी नहीं किया। क्यों कर रहे हैं मुझे समझ में नहीं आ रहा है। लेकिन हाँ, इसके पीछे उनकी कोई पर्सनल वजह भी हो सकती है। शायद उन्हें कुछ ऐसा लग रहा है कि जो यूथ है उसको भटकाया जा रहा है। ये जो कोर्सेज हैं वो बड़ी मात्रा में बेचे जा रहे हैं। ये सिर्फ विवेक बिंद्रा जी की बात नहीं है, उनके अलावा भी बहुत सारे ऐसे कोर्सेज चल रहे हैं जिनके अंदर वैल्यूज़ नहीं है। तो शायद ये जो दर्द है उसी दर्द ने उन्हें मजबूर किया है ऐसा करने के लिए। अच्छा, अब ये जो लड़ाई है, लड़ाई है वो बिल्कुल नेक्स्ट लेवल पर पहुंच चुकी है। संदीप माहेश्वरी जी ने दो तरह की यूथ का आह्वान किया है। पहली यूथ वो वाली है जो फंस चुके हैं, ऐसे कोर्स जिन्होंने ले लिए हैं, और दूसरी यूथ वो हैं जिनको सपोर्ट करना है, जो कहीं फंसे नहीं है, जिन्होंने कोर्स नहीं खरीदा है लेकिन उनको सपोर्ट करना है। और जो लीगल हेल्प लगेगी, जो भी पैसा खर्च होगा, संदीप माहेश्वरी जी ने कहा है कि दो तीन महीनों के लिए मैं अपने चैनल का मोनिटाइजेशन ऑन कर दूंगा और उससे जो भी पैसा मिलेगा ना, वो सारी लीगल हेल्प में मैं खर्च कर दूंगा। तो काफ़ी नेक्स्ट लेवल का मामला हो गया है। उधर विवेक बिंद्रा भी तैयार हैं, संदीप माहेश्वरी जी के अकाउंट के बारे में बात कर रहे हैं, वो कुछ और नया निकालने की बात कर रहे हैं। इधर संदीप माहेश्वरी जी कह रहे हैं कि मैं किसी से डरता नहीं, मुझे डराने की कोशिश करना भी मत। और वो तो हम सभी जानते हैं कि संदीप सर कभी किसी से डरने वाले नहीं हैं। लेकिन फिर भी जो चीज़ें मेरे दिमाग में चल रही थी वो मैंने आपके साथ शेयर की। अच्छा, आप मुझे ये बताना कि क्या वास्तव में ये चीज़ें जो चल रही हैं वो उन दोनों का लेवल देखते हुए सही हैं? क्या बच्चों की तरह इन्हें झगड़ना चाहिए? हम तो इन्हें आदर्श मानते हैं, हम उन्हें रोल मॉडल मानते हैं, उनकी लाइफस्टाइल को कॉपी करते हैं, उन्हें देख देख कर जीते हैं, उनके जीवन को हमारे जीवन में उतारने की कोशिश करते हैं। और अगर इस तरह की कंट्रोवर्सी दोनों के बीच में हो रही है, आपको क्या लगता है, क्या सही है क्या गलत है? मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय भारत।